Hello everyone, welcome to Himachal kitchen. आज हम बनाने जा रहे हैं simble के कुकियों की सब्ज़ी। ये है रेड सिल्क और कॉटन tree और इस पे जो फ्रूट लगते हैं उसको हम local लैंग्वेज में कुकियाँ बोलते हैं। ये कुकियाँ हैं। अब इनका सीज़न ऑफ होने ही वाला है। अब हम इनको आज बना रहे हैं। तो ये मैंने kuki ले ली है। सॉफ्ट है, नाखून चुबा के मैंने देखा कि अभी सॉफ्ट है तो सॉफ्ट वालियों की ही सब्ज़ी बनती है। इनके छिलके उतार लेंगे। अगर कुकियाँ सख्त हो गई हैं तो उनमें कॉटन आ गया होता है, फिर उनकी सब्ज़ी नहीं बनाई जा सकती है। अब मैं ये छील ली है मैंने, अब मैं इसको अच्छे से साफ़ कर लूँगी, जो भी दाग वगैरह हैं उनको निकाल लूँगी और फिर इनको कट कर लूँगी। कट करने में ये थोड़ी स्लिपरी जैसी होती हैं, जब हम इनको कट करते हैं तो स्लिप करती हैं हाथों से। तो इस तरीके से मैंने कुकियों को कट कर लेना है। फिसलती हैं हाथों से जब हम इनको काटने की कोशिश करते हैं। अब नेक्स्ट ये हमने कुकियाँ काट ली हैं। अब हमने इनको तड़का लगाना है। तड़का हम लगाएंगे कड़वे तेल में। ये वाली जो सब्जियां, local सब्जियां ज़्यादातर कड़वे तेल में ही बनाई जाती हैं। और ये हमने कड़वा तेल डाल दिया है, उसमें जीरा, धनिया पाउडर और मिर्च डाल दी है, लाल मिर्च दरदरी कूट के। और अब मैंने इसमें जिंजर और गार्लिक का छोटे छोटे चॉप करके डाले हुए हैं ये। और नेक्स्ट मैंने इसमें प्याज डाल दिया है। इन सबको अच्छे से मिला लूँगी मैं। और पक चुका है तड़का हमारा। अब मैंने इसमें हल्दी डालने के बाद डाल दी हैं कुकियाँ। कुकियाँ डालने के बाद अब हम इनको अच्छे से मिला लेंगे, क्योंकि अब इनका सीज़न ऑफ ही होने वाला है तो ये उतनी सॉफ्ट नहीं है, इसलिए मैं इनमें थोड़ा सा पानी डाल के स्टीम लगाऊंगी। पर उससे पहले मैं डाल रही हूँ नमक, स्वाद के अनुसार नमक मैंने यहाँ पे डाल दिया है और मिला दिया है अच्छे से। अब मैं इसमें डालूँगी थोड़ा सा पानी, बिल्कुल हल्का सा पानी डालना है, मैंने लिक्विड नहीं करना है इसको, बस जस्ट पकाने के लिए, ताकि एक या दो स्टीम इसमें आ जाए। बस ये इतना सा मैंने पानी डाल दिया है। अब ढक्कन लगा के मैं इसको पाँच से सात मिनट तक पकने के लिए छोड़ दूंगी, या फिर एक या दो विसल आने तक मैं इनको पका लूँगी। ये हमारी कुकियाँ पक चुकी हैं, मैंने इसमें दो विसल आने दी हैं और अब मैं इसको कर रही हूँ मिक्स। कुकियाँ हमारी बन चुकी हैं, अमचूर डाल रही हूँ मैं। और अमचूर अमचूर इसमें जस्ट इसलिए डालना होता है क्योंकि चिकनी होती हैं, काफ़ी चिकनाहट होती है इनमें, और इसके लिए इस इसमें थोड़ा सा अमचूर डाल देते हैं हम। अब ये हमने अमचूर डाल दिया है और हमारी कुकियाँ खाने के लिए बिल्कुल तैयार हैं।